Sushant Singh Rajput की एक तेरह वर्षीय फैन ने जो है खुदकुशी कर ली है। वो सेवेंथ क्लास में पढ़ती थी। भिलाई की एक घटना है और उनके पास से एक खत भी बरामद हुआ है। वो सुशांत की बहुत बड़ी फैन थी और सुशांत के बारे में उनके चले जाने के बाद वो काफ़ी दुखी रहा करती थी। परिवार ने बताया कि वो अक्सर जो है सुशांत को लेकर डिस्कस करती थी, लेकिन उन लोगों ने कभी नहीं सोचा था कि वो इस तरह का कदम उठा लेगी। दरअसल सारा परिवार साथ में था। ये शाम के छः बजे की घटना है और टीवी पर छिछोरे फिल्म चल रही थी। उन्होंने उसने जो है परिवार के साथ बैठकर छिछोरे फिल्म भी देखी। परिवार किसी काम से जो है माता पिता भाई बहन दुर्ग गया और उनसे पूछा कि आप चलोगे, तो उन्होंने जब मना किया और जब वापस आए दरवाज़ा खटखटाया तो किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। पिता ने पीछे से झांक कर देखा तो पता चला उनकी बेटी जो है पंखे से लटकी हुई है। साथ में एक खत मिला है और उस खत में उन्होंने लिखा है, सुशांत के चले जाने के बाद मुझे अच्छा नहीं लग रहा है और मैं भी अब फांसी लगा रही हूँ। तो इस तरह का जो खत है वो बरामद हुआ है। जैसे ही परिवार पहुंचा पहुंचा उनको अस्पताल भी ले जाया गया, लेकिन वहां पर जो है डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। मृत को जो लड़की है उसके परिवार ने पुलिस को बताया है कि उनको सुशांत सिंह बहुत पसंद थे, वो उसकी हर फिल्म और सीरियल देखती थी। अभिनेता की मौत के बाद से वो गुमसुम रहती थी, हमेशा सुशांत सिंह राजपूत के बारे में ही चर्चा करती थी। इतना ही नहीं, पुलिस ने ये भी बताया कि तीन भाई बहन थे और सबसे बड़ी थी वो, सेवेंथ क्लास में पढ़ती थी। गुरुवार और आज जो है गुरुवार के दिन जो है उनका शव जो है वो पोस्टमार्टम के लिए भी भेजा गया है। इतना ही नहीं, जब परिवार घर पहुंचा, दरअसल वो पिता के साथ जो है वो छिछोरे फिल्म देख रही थी और जब परिवार बाहर गया और वापस लौटा तो टीवी पर छिछोरे फिल्म ही चल रही थी और सामने जो है उनका शव था। तो एक बहुत ही दुखद घटना है। एक और फैन, दरअसल ये घटनाएं पहले भी हुई थी। सुशांत के निधन के बाद बहुत सारी ऐसी खबरें आई थी कि बहुत सारे जो बच्चे हैं, टीनेजर हैं, उन्होंने अपनी जान दे दी है और ये एक और घटना सामने आई है भिलाई की। तो बहुत सारे ऐसे यंगस्टर्स हैं जो सुशांत को अपना आइडल मानते थे और इन सारी चीज़ों से वो भी काफ़ी आहत हुए हैं और ये एक और खबर जो है अब सामने आई है।